Hello and welcome to our YouTube channel Rangroot. मैं हूं Miss.Anshima Sharma और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कंपनीज़ के अलग-अलग स्टेटस के बारे में। जो हमारी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़ होती है उस उन्हें तीन तरह के स्टेटस दिए जाते हैं, महारत्ना, Navratna और Miniratna. तो ये स्टेटस किस किस क्राइटेरिया के बेसिस पे दिए जाते हैं और इन स्टेटस का क्या-क्या सिग्निफिकेंस होता है, यही हम देखेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Miniratna, Navratna और महारत्न जो स्टेटस है, इनकी वजह से क्या होता है कि एंटरप्राइजेज़ को थोड़ी सी फाइनेंशियल अटोनमी मिल जाती है। यानी कि जब भी इन कंपनीज़ को, इन एंटरप्राइजेज़ को इन्वेस्ट करना होता है तो एक हद तक क्या होता है, इन्हें गवर्नमेंट के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होती। जैसे कि जो C P S Cs, okay, C P S E का मतलब है सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़। एक होती है स्टेट लेवल पब्लिक एंटरप्राइजेज़ और एक होती है सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़। तो जो सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़ होती है, they are directly run by the government, और जो आपकी स्टेट लेवल, अ, पब्लिक एंटरप्राइजेज़ होती है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रन की जाती है। तो अगर कोई सी पी एस ई जिनके पास महारत्न स्टेटस है वो क्या कर सकती है कि वन थाउजेंड करोड़ से लेके फाइव थाउजेंड करोड़ तक की investment without prior approval of the government of India कर सकती है। या फिर आप कह सकते हैं कि जितनी भी उस एंटरप्राइज़ की नेट वर्थ होगी उसका फिफ्टीन परसेंट वो एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर सकती है without the permission of government. लेकिन ये जो fifteen percent of net worth है, it should not exceed the amount of rupees five thousand crore. तो आपका नेटवर्थ आप जानते हैं, अगर आप इकोनॉमिक्स, अ, या फिर कॉमर्स बैकग्राउंड से नहीं हैं तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि नेटवर्थ का मतलब होता है कि जो भी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ के बीच का डिफरेंस होता है। एसेट होता है किसी भी एंटरप्राइजेज़ की टोटल प्रॉपर्टी और लाइबिलिटी होता है जो भी उधार लोन वगैरह लिया है कंपनी ने, ठीक है। तो जितनी भी आउटसाइड लाइबिलिटीज़ है, जब हम उसे क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं टोटल एसेट्स में से, तो हमारे पास जो वैल्यू निकल आती है उसे हम कहते हैं नेटवर्थ। फिर वहीं अगर हम बात करें Navratna कंपनीज़ की, तो Navratna companies can invest up to rupees one thousand crore, मतलब कि एक हज़ार करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट के लिए उन्हें गवर्नमेंट की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और वहीं अगर हम बात करें Miniratna कंपनी की, तो Miniratna कंपनीज़ को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, कैटेगरी वन और कैटेगरी टू। तो कैटेगरी वन में जो उनको एक, अ, अटोनमी होती है इन्वेस्ट करने के लिए, that is up to five hundred crore, ठीक है। फाइव हंड्रेड करोड़ तक का जो पैसा है वो इन्वेस्ट कर सकते हैं विदाउट गवर्नमेंट अप्रूवल, या फिर आप कह सकते हो कि जितनी उनकी नेटवर्थ है, लेकिन वो जो नेटवर्थ है ना उनकी, that should not exceed the amount of rupees five hundred crore. और उसी तरह से अगर हम कैटेगरी टू की बात करें तो कैटेगरी टू में क्या होता है, या तो fifty percent of net worth आप इन्वेस्ट कर सकते हो या फिर थ्री हंड्रेड करोड़। इसका, इसमें ज़्यादा कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है, बस आप देख लो कि अगर जो नेटवर्थ है उसका फिफ्टी करोड़ तक, फिफ्टी परसेंट जो पार्ट है वो आप इन्वेस्ट कर सकते हो विदाउट गवर्नमेंट अप्रूवल। लेकिन अगर वो क्या होना चाहिए, वो जो अमाउंट है वो थ्री हंड्रेड करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब दोनों को कंपेयर करना है। जब भी आप कंडीशन को फुलफिल करने के, जब भी आप कंडीशंस के बारे में सोच रहे हैं तो आपने ये दोनों कंडीशंस को ध्यान में रखना है कि थ्री हंड्रेड करोड़ या फिर fifty percent of net worth, इन दोनों में से जितना जो भी लेस आएगा ना अमाउंट, सिर्फ उस हद तक आप क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो without prior prior approval of government. अब हम बात करेंगे क्राइटेरिया के बारे में कि अगर आपको महारत्ना स्टेटस चाहिए तो आपको कौन-कौन सी कंडीशंस फुलफिल करनी होगी। तो सबसे पहले तो जो एंटरप्राइज है it should be all it should be already a Navratna status holding enterprises. मतलब आपके पास नवरत्न स्टेटस ऑलरेडी होना चाहिए, तभी आप क्वालिफाई कर सकते हैं महारत्न स्टेटस के लिए। और दूसरी चीज़, आपकी जो जो एंटरप्राइज है it should be listed on Indian stock exchange. देखिए स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है, जहाँ पे शेयर्स को ख़रीदा और बेचा जाता है उसे हम कहते हैं स्टॉक एक्सचेंज। और सेबी का मतलब होता है stock exchange board of India, यानी कि ये है एक रेगुलेटरी बॉडी जो इसकी जो स्टॉक एक्सचेंज है उसको रेगुलेट करती है। मतलब शेयर्स का खरीदना बेचना ये सारी चीज़ें जो देखती है, that is stock exchange board of India. और साथ ही साथ क्या होता है कि जो एवरेज एनुअल टर्नओवर होता है एंटरप्राइजेस का इन लास्ट थ्री इयर्स, वो होना चाहिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़। टर्नओवर का मतलब होता है सेल, मतलब जिस भी कमोडिटी में वो डील कर रहे हैं, ठीक है, वहाँ से जितनी भी उनको सेल हो रही है ना, वो पिछले तीन सालों में उसका एवरेज कितना रहना चाहिए, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़। और वहीं अगर हम बात करें एनुअल नेट वर्थ की, तो it should be more than fifteen thousand crore. Net worth मैं आपको पहले समझा चुकी हूँ। अब हम बात करते हैं अगर नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट कितना होना चाहिए, टैक्स वैक्स देने के बाद पिछले तीन सालों में it should be five thousand crore. और ये एवरेज, मतलब पिछले तीन सालों में ये टोटल नहीं है, ये पिछले तीन सालों में कितना एवरेज होना चाहिए वो अमाउंट है। और प्लस ये क्या होना चाहिए, इसका ग्लोबली एंटरप्राइज का एक सिग्निफिकेंस होना चाहिए, मतलब कि इसका जो ऑपरेशंस हैं, ठीक है, it should not be limited to the national territories only, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे भी इसका क्या होना चाहिए, सिग्निफिकेंस होना चाहिए। अब हम बात करते हैं नवरत्न स्टेटस की कि नवरत्न स्टेटस आप कैसे ले सकते हैं। तो नवरत्न स्टेटस के लिए भी आपको क्या होना चाहिए, mini Ratna category one status holding होना चाहिए। जिस तरह से अगर आपको नवरत्ना से महारत्ना में प्रमोट होना है तो पहले आपका क्या होता है कि मतलब आप डायरेक्ट नहीं जंप कर सकते, पहले you should be a Navratna status holding company and then only you can promote to the Maharatna. तो उसी तरह से नवरत्ना स्टेटस में आने के लिए आप ऑलरेडी क्या होने चाहिए, मिनी रत्ना कैटेगरी में आने चाहिए, और मिनी रत्ना में भी category one and schedule A C P S C होने चाहिए, ठीक है। तो अब आपने क्या है कि अगर आप मिनी रत्ना कैटेगरी वन में आ रहे हैं और आपको जो रेटिंग्स दी जा रही है, ठीक है, उसमें क्या है कि आपको हमेशा एक्सेलेंट और वेरी गुड वाली रेटिंग मिल रही है कितने पिछले पाँच में से तीन सालों में एटलीस्ट, ठीक है। और साथ ही साथ आपको क्या क्या जी किया जाता है कि आपकी जो परफॉर्मेंसेज हैं उनको इवैल्यूएट किया जाता है किन किन बेसिस पे, जैसे आपकी जो net profit to net worth, man power cost to total cost of production and services, profit before depreciation, interest and tax to capital employed, profit before interest and taxes to turnover, earning per share, inter sectoral performances. तो ये अलग अलग सिक्स पैरामीटर्स हैं जिनके बेसिस पे आपको क्या दिया जाता है, आपको पॉइंट्स दिए जाते हैं। और अगर आप स्कोर करते हैं सिक्सटी या मोर देन सिक्सटी तो भी आप क्या हो जाते हो, आप क्वालिफाई हो जाते हो फॉर Navratna status. लेकिन ये दोनों ही कंडीशंस आपको फुलफिल करनी होगी। कौन सी, एक तो वेरी गुड और एक्सेलेंट वाली रेटिंग आपको मिली होनी चाहिए पिछले तीन सालों में आउट ऑफ फाइव ईयर्स, ठीक है। और फिर आपका जो स्कोर है it should be either sixty और मोर देन सिक्सटी, फिर उसके बाद ही आप Navratna status के लिए क्लेम कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं Miniratna status के लिए। तो Miniratna status के लिए क्या है कि एक तो आप सी पी एस ई होने चाहिए, ठीक है, और साथ ही साथ क्या होना चाहिए कि पिछले तीन सालों में आपका जो प्रॉफिट है वो आप कमा रहे हो, मतलब प्रॉफिट मेकिंग आपकी एंटरप्राइजेज होनी चाहिए, और इसका जो नेटवर्थ है it should be positive, ठीक है। और अगर ये क्राइटेरिया फुलफिल हो जाता है तो आप क्या है, you are eligible to be considered for grant of Miniratna status. तो this was it about Maharatna, Miniratna and Navratna status of the companies. मैंने सिर्फ वही पॉइंट्स कवर किए हैं जो एग्ज़ाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर आप कुछ डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या किसी पर्टिकुलर टाइप ऑफ वीडियो चाहते हैं तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much.
अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and do not forget to press the bell icon. Thank you so much. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।